मुख्यमंत्री योगी ने कांवड़ यात्रियों के लिए बड़ा फैसला लिया था। मुख्यमंत्री योगी ने कहा था कि पूरे यूपी में कांवड़ मार्ग पर खाने पीने की दुकानों पर संचालकों और मालिकों का नाम और पहचान बतानी होगी। साथ ही राज्य में halal certificate से जुड़े फ़ूड उत्पाद पर प्रतिबंध भी लगा दिया था और इसके पीछे तर्क दिया था कि कांवड़ यात्रियों की आस्था की सुशीलता बनाए रखने के लिए फैसला लिया गया है। अब ऐसे ही कुछ JAIPUR में भी हो रहा है। नमस्कार, मैं हूँ शेख जूही, आप देख रहे हैं Thenagari News. JAIPUR के लोगों की सुविधा के लिए कांग्रेस सरकार ने राजधानी में एक ही जगह दो नगर निगमों का गठन किया ताकि परेशानी ना हो, लेकिन शहर एक होने के बाद भी दोनों नगर निगम अपने अपने हिसाब से आदेश जारी कर रहे हैं। शहर एक होने के बाद भी लोगों पर अलग अलग नियम थोपे जा रहे हैं। राजधानी के Greater और Heritage निगम में कई मीट की दुकानें आती हैं। Greater निगम में आने वाली मीट दुकानों पर अब झटका और halal लिखना अनिवार्य होगा। यह आदेश 8 जुलाई को कार्य समिति की बैठक में महापौर डॉक्टर सौम्या गुर्जर ने जारी किया। लेकिन Heritage निगम, जिसमें विधायक balmukundacharya की विधानसभा भी आती है, लेकिन उसमें ऐसा कोई नियम नहीं है, जो कि लोगों के लिए चौंकाने वाली बात है, क्योंकि balmukundacharya हमेशा ही मीट दुकानों का मुद्दा उठाते हैं और नए-नए नियम भी लाते रहते हैं। ऐसे में शहर की आधी मीट की दुकानों पर अलग नियम लागू हो रहे हैं तो आधी पर अलग। वहीं Greater निगम के दो जोन मालवीय नगर और मुरलीपुरा में अप्रैल 2023 से डोर टू डोर कचरा संग्रहण के यूजर चार्ज लिए जा रहा है। निगम की वित्त समिति की 19 जुलाई को हुई बैठक में इन दोनों जोन के अलावा पांच और जोन मानसरोवर, सांगानेर, जगतपुरा, जोटवाड़ा और विद्याधर नगर में भी यूजर चार्ज वसूलने का निर्णय लिया। इसके लिए टेंडर भी निकाले जा चुके हैं, वर्क अंडर देना बाकी है। वही Heritage में चार जोन है पर युक्त कॉटन यूजर चार्ज वसूलने की कोई प्लानिंग तक नहीं है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Thenagari News. शुक्रिया।